Hey guys, welcome back to my new video. तो आज हम बात करेंगे Market Cycles के ऊपर। Market Cycles क्या होते हैं और इससे हम कैसे बेनिफिट ले सकते हैं, उनके बारे में बात करूँगा। तो first of all market cycles क्या होते हैं? Market Cycles मतलब जो हमारा ये स्टॉक मार्केट है, यहाँ पर मैंने सारे सिंबल्स लगा दिए हैं जो भी सेक्टर्स है डिफरेंट डिफरेंट स्टॉक्स के उनका। तो फर्स्ट है हमारा एफएमसीजी सेक्टर। एफएमसीजी सेक्टर में अ, हमारी कंपनी जैसे अ, हिंदुस्तान यूनिलीवर वगैरह, अ, ये सब, नेस्ले, ये सब आती है। इन स्टॉक्स का अ, एक कंसोलिडेटेड जो इंडेक्स होता है वो रहता है निफ्टी एफएमसीजी। तो अगर ये इंडेक्स बढ़ेगा मतलब अ, उसके मैक्सिमम स्टॉक्स एफएमसीजी के बढ़ रहे हैं, हम इसे अंदाज़ा लगा सकते हैं। तो अगर मैंने ये अभी डेली का चार्ट लगाया हुआ है और हम देख सकते हैं कि जनवरी स्टार्टिंग से ही एफएमसीजी सेक्टर थोड़ा सा बेयरिश मोड में है। तो इससे हमें ये पता चलता है कि हमें अगर अभी स्विंग ट्रेड्स लेने हैं या फिर इंट्राडे ट्रेड्स भी लेने हैं तो हमें बेयरिश साइड पे देखना पड़ेगा, ना कि बाइंग साइड पे। अ, तो यहाँ पर क्लियरली मैं देख सकते हैं कि ये सेक्टर थोड़ा सा बेरिश मोड में है और इसका ये चैनल जो है बन चुका है, इसके अंदर ही ये मूव करेगा। जब तक यहाँ से हमें कुछ ब्रेकआउट नहीं मिलता है तब तक हम यहाँ पे बाइंग ट्रेड तो नहीं लेने वाले। तो अगर ये सेक्टर डाउन है तो अ, के बाकी के सेक्टर्स कैसे कर रहे हैं वो एक बार देख लेते हैं। तो ये है निफ्टी ऑटो, इसमें हमारे स्टॉक्स जैसे मारुति, महिंद्रा वगैरह, टाटा मोटर्स ये सब आते हैं। तो ये सेक्टर अभी सबसे ज़्यादा बुलिश दिखाई दे रहा है क्योंकि अ, अच्छा खासा अपमूव जो है उसने दिया है। और हम जैसे देखें कि जैन जनवरी स्टार्टिंग से ये ऑलमोस्ट थोड़ा सा साइडवे जाके अभी अपमूव दिया है इसने। तो फिर हमें ये देखना है कि अगर swing trading करनी है तो हमें इस सेक्टर के ऊपर ही फोकस करना है जो कि है निफ्टी ऑटो। तो ये आपका रिसर्च पॉइंट हो सकता है swing trading के लिए अ, कि मुझे अगर स्टॉक्स देखने हैं तो मुझे बस अ, इ- इसी सेक्टर में से देखने हैं, मुझे एफएमसीजी में नहीं जाना है। तो आपके स्टॉक्स जो है बहुत ज़्यादा कॉन्सेंट्रेटेड हो जाएँगे। मुझे बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं कि अ, इतने सारे स्टॉक्स हैं, मैं कैसे उन्हें लाइक फिल्टर आउट करूँ, या फिर मुझे कन्फ्यूजन होता है कि दो तीन स्टॉक साथ में ब्रेकआउट दे रहे हैं तो मैं किसमें ट्रेड लूँ। तो सबसे पहले ये देख लो कि कौन सा सेक्टर सबसे ज़्यादा बुलिश है। अगर आपको एफएमसीजी में कोई स्टॉक का ब्रेकआउट मिला है और आपको अगर ऑटो में कोई स्टॉक का ब्रेकआउट मिला है तो हमें ऑटो वाला ही चूज़ करना है क्योंकि इसका पूरा सेक्टर ही बुलिश है, यहाँ पर ऊपर जाने के चांसेस बहुत ज़्यादा है। एफएमसीजी में फेक ब्रेकआउट्स होने के चांसेस बहुत ज़्यादा है। तो ऐसे ही दूसरे सेक्टर देख लेते हैं। निफ्टी कमोडिटीज़, ये भी काफ़ी ज़्यादा बुलिश दिखाई दे रहा है। ये निफ्टी एनर्जी, ये भी बुलिश है।
निफ्टी फिन सर्विस ये थोड़ा सा हमें बेरिश दिखा दे रहा है, तो इस इसे हम अवॉइड कर सकते हैं। तो ऐसे हर सेक्टर के कुछ महीने होते हैं जहाँ पर वो बहुत अच्छा परफॉर्म करता है, फिर कुछ महीने होते हैं जहाँ पे कंसोलिडेट करता है, और कुछ महीनों में ये बेरिश होता है। तो हमें कंसोलिडेटेड वाले सेक्टर से तो दूर रहना है, बियरिश वाले में हम बियरिश ट्रेड्स ले सकते हैं और बुलिश वाले में हम बुलिश ट्रेड्स ले सकते हैं। तो पहले ये हमें होमवर्क करके जाना पड़ेगा कि हमें कौन से सेक्टर का स्टॉक लेना है और, और फिर उसमें देखना है कि कौन सा स्टॉक अच्छा खासा ब्रेकआउट दे रहा है। ये है निफ्टी एफएमसीजी जो हमने अभी बात किया, ये पूरा बुलिश है। ये है निफ्टी इंफ्रा, इसमें मूवमेंट है लेकिन अभी थोड़ा सा कूल डाउन होते हुए दिख रहा है। निफ्टी आईटी मूवमेंट आता है, थोड़ा गिरता है, फिर से ज़्यादा मूवमेंट आता है। ये वॉलेटाइल सेक्टर में मैं डालना चाहूँगा, लेकिन ओवरऑल इसका ट्रेंड काफ़ी ज़्यादा बुलिश रहा है। निफ्टी मीडिया में तो ट्रेड लेना ही नहीं है। निफ्टी मेटल में हम देख सकते हैं, निफ्टी मिड कैप में हम देख सकते हैं। तो ऐसे मैं अपने स्टॉक्स को रिसर्च करता हूँ और फिर उसके बाद में ही डिसाइड करता हूँ कि किसमें ट्रेड लेना है, किसमें नहीं, कौन से सेक्टर में ट्रेड लेना है, किसमें नहीं। मैंने यहाँ पर अपनी वॉच लिस्ट बना के रखी है हर सेक्टर के हिसाब से। तो अगर मुझे देखा कि फार्मा सेक्टर अच्छा कर रहा है तो मैं फार्मा में जाकर बस इन ही स्टॉक्स में ट्रेड्स ढूंढता हूँ, ना कि बाकी के पूरे मार्केट में जो five hundred one thousand stocks है उनमें। तो इनमें देखना बहुत ज़्यादा आसान हो जाता है कि किसमें ब्रेकआउट हो सकता है, किसमें नहीं हो सकता। तो बस यही है मेरा रिसर्च का जो फर्स्ट पार्ट है, ये ये रहता है। फिर बाद में मैं देखता हूँ कि कहाँ पर मुझे ब्रेकआउट्स दिखते हैं, कहाँ पर अपॉर्चुनिटीज आती है, उस पर हम रिमाइंडर लगा के छोड़ सकते हैं। लाइक ट्रेडिंग व्यू में एक फीचर है अ, कि आप रिमाइंडर लगा सकते हैं। यहाँ पर मुझे समझ लो एक ब्रेकआउट के चांसेस दिख रहे हैं, तो मैंने बस अ, ये लाइन ड्रॉ करके इसके ऊपर ये जो सिंबल है ऐड अलर्ट, इस पे क्लिक करके हम अलर्ट लगा सकते हैं। बस क्रिएट अलर्ट कर देना है। जब भी स्टॉक इस लाइन को क्रॉस करेगा हमें एक नोटिफिकेशन आ जाएगा कि ये अलर्ट ट्रिगर हो गया है, और फिर हम अ, वैसे ट्रेड कर सकते हैं। तो ये था मेरा swing trading के लिए रिसर्च का पैटर्न। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कीजिए और कमेंट कीजिए अगर आपको और ऐसे वीडियो चाहिए तो। Thank you.